हेलो एवरीवन, welcome back. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं waaree renewable technologies के बारे में। बेसिकली ये शेयर अभी भी अपने कंसोलिडेटेड रेंज में चल रहा है, तो अगर आप नई बाइंग करने जा रहे हैं या आप ऑलरेडी शेयर को होल्ड करके रखे हैं तो ये शेयर को आपको ट्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस शेयर में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो शेयर के अगेंस्ट हैं, जो शेयर के फॉर्म में हैं, शेयर कितना भाग सकता है कितना नहीं भाग सकता है, वो सारी चीज़ें एक तरफ है। पर जो फ्लक्चुएशन हो रहा है ना डेली बेसिस पे, उसको आप सिर्फ डेली बेसिस का ही समझिए। अगर आप लॉन्ग टर्म विजन लेके किसी भी शेयर में पोजीशन होल्ड करके रखें तो आपका लॉन्ग टर्म विजन बहुत क्लियर होना चाहिए। सबसे बड़ी बात है इस पर्टिकुलर शेयर के लिए कि अगर हम लोग बात करें आज के पर्टिकुलर प्राइस के बारे में तो नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का ये पर्टिकुलर शेयर चल रहा है। उन्नीस सौ पचास रुपये का लो लगा चुका है ये शेयर और हाई लगाया था इस शेयर ने टू थाउजेंड सिक्सटीन रुपीज़ का आज ही के दिन में, ठीक है, ओपनिंग प्राइस। और वहां से ये शेयर ब्रेकडाउन हुआ ऑलमोस्ट 2.64% के आसपास। अगर हम लोग बात करें इसके मार्केट कैपिटल का तो ये अगेन पाँच सौ हज़ार करोड़ के ट्रेडिंग जो इसमें होता ही है, इसमें पाँच सौ हज़ार करोड़ की ट्रेडिंग होती ही है। इक्कीस हज़ार पाँच सौ से अगेन ये बीस हज़ार पाँच सौ के आसपास आ गया है, मतलब एक हज़ार करोड़ के आसपास की सेलिंग हुई है। ये जो इंट्रा डे जो हम लोगों ने कल बात किया था ना नाइन्थ ऑफ जुलाई को, ये सारे के सारे इंट्रा डे का प्राइस, इंट्रा डे जो डील था वो सेलिंग के लिए था। ये देखिए 45 करोड़ की सेलिंग आई थी इस शेयर में दो लाख पच्चीस हजार शेयर्स के लिए, और वो प्राइस था टू थाउजेंड फोर्टी रुपीज़। और वहाँ से फिर से एक बड़ी सेलिंग आई थी, वहाँ से प्राइस घट के 2028 में हुआ था, तो भी 46 करोड़ के आसपास की सेलिंग हुई थी। 2000 रुपीज़ का जो प्राइस था तो भी 50 करोड़ के आसपास की सेलिंग हुई थी। तो ये इंट्राडे के बिग बिग डील्स हैं। बेसिकली है क्या ये शेयर में हम आपको बता दें, ये waaree renewable technologies एक रिन्यूएबल सेक्टर का शेयर है, सोलर प्लेट मैन्युफैक्चर करता है और इस के मैन्युफैक्चर में मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, गवर्नमेंट की बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं जिसके अंडर में ये शेयर आ, काम करता है। अगर आने वाले टाइम में सोलर का आ, जो रिन्यूएबल सेक्टर के लिए जो हम लोग एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हैं, अगर वही एक्सपेक्टेशन आता है बजट में तो वो आपको एक अच्छा साइन दे सकता है। हालांकि इसमें और कुछ बहुत ज़्यादा तो समझने वाली बात है नहीं, पर इस शेयर से आप थोड़ा सा ऐसा नहीं है कि अगर आपने बहुत बड़ी बाइंग कर रखी है तो अभी एवरेज आउट कर लीजिए, क्योंकि अगर ये गिरेगा, अगर अपना ये बेंचमार्क है 1800 के आसपास का, वो अगर वो तोड़ता है तो वो आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकता है डाउन द लाइन. पर अगर हम लोग आज के लार्ज, आज का अगर हम लोग वॉल्यूम की बात करें ना, तो आज वॉल्यूम इसमें सिर्फ 2 लाख के आसपास का था। ये आप देख पा रहे होंगे 2 लाख का वॉल्यूम था, जो कि कल 4 लाख था, तो ये ऑलमोस्ट वॉल्यूम 50% हो गया है। ये जो डेली का अपडेट हम आपको दे रहे हैं ये बिल्कुल भी बाई एंड सेल रिकमेंडेशन के कारण नहीं दे रहे हैं। हम ये नहीं चाह रहे हैं कि आप इसमें बाई कर लें, ये नहीं चाह रहे कि हम आपके सेल कर दें, पर इस पर्टिकुलर शेयर में बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट करके रखा था, जिन्होंने कमेंट सेक्शन में आ, अपना प्राइस, अपना अमाउंट, अपनी पोजीशन सब कुछ बता रखी है। तो बस हम उनको अपडेट देने के लिए ये वीडियो का पर्पस यही है कि जो भी डेटा अवेलेबल है ऑनलाइन वो बस अब आप तक पहुंचा देना चाहते हैं। पर आप बिल्कुल भी इसमें इस पर्टिकुलर वीडियो से एक्सप्रेस होके, इम्प्रेस होके आप बाइंग या सेलिंग मत कर लीजिएगा। अगर इसमें फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगता है तो आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड मत हो जाइए, क्योंकि बहुत लोगों का कमेंट आया था अभी कल परसों जब फाइव परसेंट का सेलिंग लगा, जबकि हम ये आपको बोले भी थे कि आप इस पर्टिकुलर शेयर को सिर्फ मॉनिटर कीजिए, आप इस शेयर को समझिए पहले कि अगर आपने इस होल्ड करके रखा है तो भी इस शेयर के लिए दो बहुत बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट है जिसके बारे में हम बार बार बात कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात है क्यू वन का रिजल्ट, क्यू वन का रिजल्ट जो बहुत जल्दी आ जाएगा, क्यू वन क्वार्टर वन का रिजल्ट waaree renewable technology का, और सेकेंड है बजट। ठीक है, ये जो दो बड़े इवेंट हैं वो इस पर्टिकुलर शेयर के लिए बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल हो सकते हैं और इन दोनों इवेंट के बाद ही इस पर्टिकुलर शेयर का कुछ भी प्राइस डिसाइड किया जा सकता है या कुछ भी आ, आ, आप इस शेयर का चाल देख सकते हैं। पर अभी आप देखेंगे ना तो ये शेयर जो है अपने कंसोलिडेटेड रेंज में है, नाइनटीन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का फिर से लो लगाया है जो कि ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट के आसपास करेक्ट है ये शेयर अपने ऑल टाइम हाई से। अगर किसी ने भी ऑल टाइम हाई पे बाइंग की है तो उसको फोर्टी परसेंट के आसपास का रेंज चाहिए ताकि उनका at least buying price recover हो सके। तो खैर यही था waaree renewable technology में। आज बहुत बड़ा डिटेल्स हमारे पास अवेलेबल नहीं है, बहुत सारे सर्कुलर्स यहाँ पे ऐसे भी नहीं है कि कोई सर्कुलर आज के डेट में आया है फोर्थ ऑफ जुलाई का या फिर closing window twenty eighth of June का हम आपके साथ शेयर ऑलरेडी कर ही दिए थे। तो ये सारी चीज़ें हैं। waaree renewable technology देखिए फंडामेंटली ये शेयर ख़राब नहीं है, पर आने वाले टाइम में ये शेयर कैसा परफॉर्म करेगा वो देखने वाली बात है। ये रिन्यूएबल सेक्टर का शेयर है एंड डेफिनेटली रिन्यूएबल सेक्टर ही आ, भारत का फ्यूचर है और आने वाले टाइम में एक अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. आप अगर आपको लगता है कि किसी भी शेयर का एनालिसिस आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तब तक के लिए stay tuned, thank you so much.